गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का इस्टेडी इंडिया यूट्यूब चैनल पर तो आए शुरू करते हैं आज़ाँ पांसो वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स की क्योसंस का वीडियो नमबर 6 जिसके अंदर हम बात करेंगे 2018-2020 से लेकर दिसंबर तक के मोस्ट इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स के क्योसंस के बारे हैं जो कि आपके आने वाले सभी एक्जाम्स SSC, BANK, GD, UPSC, MTSO इस लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और हाँ अगर अब तक आपने सब्सक्राइब कर ले नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन में किलिक करना भी ना भूले यदि आप इस वीडियो की PDF फाइब प्रात करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप से जुड़ जाएए जिसका लिंक वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है वीडियो को लाइक करें और शेर करें क्योंकि आपके लाइक और शेर से में मोटिवेशन मलता है चलिए इसी के साथ सुरू करते हैं उसका वीडियो और देखते हैं पहला क्योशन पहला क्योशन है देश की पहली 5G परियोग साला कहां पर इस्ताबित की गई है तो वे IIT दिल्ली में भारत के सबसे युवा राश्टी मंडल स्वर्ण पदक विजेता कौन बने है तो अनिस भाउनला अनिस भाउनला सबसे युवा राश्टी मंडल स्वर्ण पदक विजेता बने है 2018 में राजकपूर लाइफ टाइम पुर्शकार से किसे सम्मानित किया गया है तो वे धर्मेंदर को 2018 में राजकपूर लाइफ टाइम पुर्शकार से धर्मेंदर को सम्मानित किया गया है जो की एक अभिनेता है चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं next question Next question है 2018 में किस देश में सरकारी नोकरियों में आलत्सन समाप्त किया है तो बांगला देश में 2018 में बांगला देश में सरकारी नोकरियों में आलत्सन समाप्त किया है 2018 में विशु के नंबर वन पुरुष बेडमिंटन खिलाडी कौन बने है तो किदाम भी स्रीकान 2018 में विशु के नंबर वन पूरुच बेड़ मिंटन खिलाडी कि दाम भी स्रीकांद बने है भारत के लिए 2018 में कुस्ति का पहला स्वन पदर किसने जीता है तो राहुल अवारे ने भारत के लिए 2018 में कुस्ति का पहला स्वन पदर राहुल अवारे ने जीता है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question Next question है नरेंदर मोदी ने भारत की पहली विद्युद हाई स्पीड 140 ट्रेन का सुबारम कहां किया है तो ये बिहार में 2018 में जल पर्यावरण ओड जल वायू परिवर्तन पर सम्मेलन नेपाल में शुरू हुआ है दसवा Defense Expo India का सुभारम कहां किया गया है तो यह तमिल नाडू में दसवा Defense Expo India का सुभारम तमिल नाडू में किया गया है चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं next question next question है Commonwealth Games 2018 के 21 संस्करण की सुरुवात कहां की गई है तो गोल्ड कोस्ट ऑस्टेलिया में Commonwealth Games 2018 के 21 संस्करण की सुरुवात गोल्ड कोस्ट सहर ऑस्टेलिया में की गई है 2018 के राष्ट मिंडल खेलों में पहला स्वन पदक किस ने जीता है तो यह मीरा भाय चानू ने 2018 के राष्ट मिंडल खेलों में पहला स्वन पदक मीरा भाय चानू ने जीता है और किस में जीता है भारतोलन में बहरीन ग्रांपिरी दो होजा ठारा खिताब किसने जीता है तो ये सेबस्टीन बेटर ले सेबस्टीन बेटर ले बहरीन ग्रांपिरी दो होजा ठारा का खिताब जीता है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question session पसंद आ रहा हूँ तो like button प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले वीडियो को share भी कर दे ताकि बाकी लोग भी हमाई साथ जूट जाए और इस वीडियो को देख सके next question है किसने मियामी ओपन दो हजा अठारा का पुरुस एकल का खिदाब जीता है तो अमेरिकन जोन इसनर ने अमेरिकन जोन इसनर ने मियामी ओपन दो हजा ठारा का पुरुस एकल का खिदाब जीता है किसने अपना छटा संतोस ट्रोफी फुटबोल खिदाब जीता है तो केरन ने केरन ने अपना छटा संतोस ट्रोफी फुटवल का खिदाब जीता है किस राज्ये ने लड़कियों को विवास आयता परधान करने के लिए रूप सिरी योजना की शुरुआत की है तो पस्षिम बंगाल ने से किसे सम्मानित क्या गया है तो मिताली राज कोма, 2018 में Sports Person of the Year से मिताली राज को सम्मानित क्या गया है, भारत का सबसे स्वच्य हवाई अड़ा किसे गोशित क्या गया है, तो मंगलुरु हवाई अड़े को गोशित क्या गया है, 2018 में JC Daniel Awar से किसे सम्मानित किया गया है स्रीकुमार थंपी को 2018 में JC Daniel Awar से सम्मानित किया गया है चलिए आगे बढ़ते ही और देखते हैं next question चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले जिसे कि आपको हमारे द्वार बनाये गई वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए next question है 2018 में राज्य सरकार ने किस एक समुदाय को अलप संकेक का दरजा दिया है तो लिंगाय समुदाय को 2018 में राज्य सरकार ने लिंगाय समुदाय को अलप संकेक का दरजा दिया है 2018 में ACI बिलियर्ज चेंपियनसिप का सीरसक किस ने जीता है फिर पंकज आडवानी ने 2018 में ACI बिलियर्ज चेंपियनसिप का सीरसक पंकज आडवानी ने जीता है भारत का पहला कीट संग्राले कहां पर खोला गया है तो यह तमिल लाडो में भारत का पहला कीट संग्राले तमिल लाडो में खोला गया है चले आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्ष कोसन Next Question है, किस देश में 35 वर्षो बाद पहली बार movie theater खोला गया है? तो है सौधी अरब में सौधी अरब में 35 वर्षो बाद पहली बार movie theater खोला गया है विशुप्रेश सोतंतरता सूचकांग 2018 में भारत किस इस्थान पर ही? तो 138 इस्थान पर विशुप्रेश सोतंतरता सूचकांग 2018 में भारत 138 वे इस्थान पर ही? 2018 में भारत का सबसे विशुशनी इंटरनेट ब्रांड कौन बना ही? तो एक Google 2018 में भारत का सबसे विशुशनी इंटरनेट ब्रांड Google बना ही? चले आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्ष्ट कोशन नेक्ष्ट कोशन है राष्टी बोधिक संपदा पुरुशकार 2018 से किसे समानित क्या गया है? तो वेग्यानिक और ओध्योगिक अनुसंदान परिशत को वेग्यानिक और अध्योगिक अनुसंदान परिशत को रास्टी बोधिक संपदा पुर्शकार 2018 से सम्मानित क्या गया है सिरूई लीली फेस्टिवल 2018 का समापन का हो आता तो मनीपूर में ग्यारवा बारसि लोना ओपन 2018 खिताब किसने जीता है तो राफेल नडालने राफेल नडाल ने जारवा बारसी लोना ओपन दो होजा अठारा का खिताब जीता है चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेशन नेक्स्ट क्वेशन है डादा साहे फाल के पुरुसकार दो होजा अठारा से किसे सम्मानित क्या गया है तो अक्षी कुमार को डादा साहे फाल के पुरुसकार दो होजा अठारा से अक्षी कुमार को सम्मानित क्या गया है आठवा दक्सिनी एसे जुड़ चेंपियंसिप कहां पर सुरू हा था तो नेपाल में आठवा दक्सिर A.C.A. जूड़ चेंपियंशिप नेपाल में शुरू हुआ था राष्ट मेंडल खेल दो हजा थारा में भारत कौन से इस्थान पर रहा था तो तीसरे इस्थान पर रहा था तो यह था हमारे आज का 500 वेल मोस्ट इंपोर्टेल करन्ट अफेर्स के क्योशन्स का वीडियो नमबर 6 इसे के साथ आज का वीडियो यह इसमावत होता है अगर आपको वीडियो पसंद आया हूँ तो लाइक कमेंड और सेर करना बिल्गुल भी ना भूले हम फिर मिलते हैं हम हमारे आगले 500 वेल मोस्ट इंपोर्टेल करन्ट अफेर्स की क्योशन्स का वीडियो नमबर 7 के साथ तब तक के लिए थेंक्यू